Hello everyone, I welcome you all to Studyniti and this is Success Series by me Smriti, जिसमें हम लोग कंप्लीट फ्री कोर्स कर रहे हैं 60 डेज का for reasoning and quants for prelims and mains examination. तो यहाँ पे ये जो कोर्स हमारा चल रहा है this is course of basic to advance. ये हमारे सेशंस का स्केड्यूल है और इस स्केड्यूल के अकॉर्डिंग आज हम करने वाले हैं बोट्स एंड स्ट्रीम का क्या करेंगे, कॉन्सेप्ट क्लास करेंगे, सीखेंगे कि बोट्स एंड स्ट्रीम को सॉल्व कैसे किया जाता है और एक्चुअली में ये वर्क कैसे करता है। और यहाँ पे मैंने आपको थर्टीन्थ ऑफ मे तक का स्केड्यूल दिया है, इसके जो आने वाले सेशंस होंगे उनका मैं आपको अपडेशन बाद में देती रहूंगी। डेली की हमारी दो क्लासेस रहती हैं, 11 AM and 9 PM, तो दोनों ही क्लासेस मत मिस किया करो। दिस इज ऑल अबाउट आपको कहाँ से प्रैक्टिस करनी है। डेली का आपको हम लोग टारगेट देते हैं, PDF कोर्स में आप, टारगेट आपको मिलता है कि डेली के इस इस सब्जेक्ट के ये ये इतने इतने नंबर ऑफ क्वेश्चंस करने हैं। Plus this course is from basic to advance, prelims to mains, सब चीज़ इंक्लूड है। टू मंथ्स के अंदर आपकी एकदम पैक तैयारी हो जाएगी किसी भी एग्जामिनेशन के लिए, एकदम बेस पूरा स्ट्रांग हो जाएगा। ठीक है, इसके बारे में मैं आपको फिर भी लास्ट में ब्रीफिंग अच्छे से दे दूंगी। तो आज का हमारा सेशन जैसे मैंने पहले बोला रहने वाला है बोट्स एंड स्ट्रीम पे। बोट्स एंड स्ट्रीम पे, तो बोट्स एंड स्ट्रीम मतलब, बोट्स का मतलब तो होता है नाव। हिंदी वैसे मेरी थोड़ी सी कमजोर है बट जितना मुझे पता है। स्ट्रीम का मतलब होता है धारा, नाव और धारा। और राइटिंग तो मेरी और भी खराब है हिंदी की। नाव और धारा, बोट्स एंड स्ट्रीम मतलब नाव और धारा के सवाल हम आज करेंगे। देखो, आपको मैंने लास्ट सेशन में एक कॉन्सेप्ट करवाया था, एक कॉन्सेप्ट क्लास करवाई थी टाइम डिस्टेंस एंड स्पीड की, या फिर डिस्टेंस स्पीड एंड टाइम की। तो ये जो चैप्टर है उससे रिलेटेड ही है, इसलिए मैंने इस चैप्टर को उसके बाद ही रखा है। मैंने आपको उसमें सिर्फ और सिर्फ एक गोल्डन कॉन्सेप्ट बताया था। गोल्डन कॉन्सेप्ट मैंने आपको क्या बताया था उसमें, अगर आपको याद हो तो। मैंने आपको बताया था डिस्टेंस इक्वल्स टू किसके बराबर होता है, स्पीड इनटू टाइम के, यही बताया था। तो यही जो गोल्डन कॉन्सेप्ट है यही हमारा यहाँ पे चलने वाला है, आप ये चीज ध्यान में रखोगे। This is our golden concept. ये कलर तो गोल्डन नहीं है but it is matching somewhere with golden, तो ठीक है कोई बात नहीं, इसको हम गोल्डन कॉन्सेप्ट बोलेंगे। इसके बेसिस पे पूरा का पूरा टाइम डिस्टेंस एंड स्पीड चला था और पूरा का पूरा बोट्स एंड स्ट्रीम चलेगा। ठीक है, लेकिन इसके साथ थोड़ा सा कुछ और एडिशन हो जाने वाला है जो मैं आपको बता दूंगी। सबसे पहले देखो नाव और धारा, बोट्स एंड स्ट्रीम। तो धारा में मैं एक झरने का एग्जाम्पल भी ले सकती हूँ और एक रिवर का एग्जाम्पल भी ले सकती हूँ। रिवर का क्योंकि रिवर भी फ्लो करती है और झरना तो झरना भी फ्लो करता है, दोनों से ही आपको समझ में आएगा। देखो मान लो ये एक झरना है, दिस इज अ वाटरफॉल।
ये ऊपर से नीचे आ रहा है। मैं झरना ऐसे ही बनाऊंगी यार जितना मुझे बनाना आता है। ये ना ऊपर से नीचे आ रहा है, ठीक है। ये एक माउंटेन है, ऐसा कुछ माउंटेन है, इसके ऊपर से ये झरना सा निकल रहा है। तो इसका फ्लो कैसे होगा? इस तरीके से पानी का फ्लो होगा ना इसके अंदर, एम आई राइट? इस तरीके से पानी का फ्लो यहाँ पे रहेगा। मतलब ये किस डायरेक्शन में आ रहा है? डाउनवर्ड्स डायरेक्शन में आ रहा है। और मान लो आप वाटरफॉल पे गए हो किसी, मान लो कैम्पटी फॉल पे गए हो, कोई अगर नॉर्थ इंडिया से तो उनको पता होगा कैम्पटी फॉल्स बहुत फेमस जगह है, या फिर मकलोडगंज में भी हमारे पास एक वाटरफॉल है, वहाँ भी काफ़ी लोग जाते हैं। तो मसूरी में भी आप मान लो किसी वाटरफॉल पे गए हो, वहाँ आप नहा रहे हो, नहाते हो तो नीचे यहाँ पे मतलब ये स्पेस होती है जहाँ पे आप झर के, झरने के नीचे खड़े होके बड़े मजे करते हो, ये वाली स्पेस होती है, झरना आपके ऊपर से ऐसे गिर रहा होता है, एम आई राइट? अब मानो आपके दिमाग में कोई एक फितूर चढ़ जाए, कोई एक खुराफाती आपका दिमाग बन जाए कि यार मेरे को तो ना इस झरने से ऊपर चढ़ना, मतलब मुझे इस पहाड़ के ऊपर चढ़ना है, लेकिन मैं जाऊंगा झरने से। बहुत डेयरिंग काम है, खतरों के खिलाड़ी वाला काम है, लेकिन ऐसा काम आपको पता है पॉसिबल भी नहीं है, फिर भी आप सोच रहे हो, यू आर जस्ट इमेजिनिंग। तो आप जब इसके ऊपर माउंटेन के ऊपर चढ़ना चाहोगे तो आप किस डायरेक्शन में चढ़ोगे? इस डायरेक्शन में, एम आई राइट? मैं बोल रही हूँ कि आप झरने के अंदर से जाओ, तो आपकी डायरेक्शन क्या होगी? अपवर्ड्स डायरेक्शन, मतलब आप इस डायरेक्शन में चढ़ना शुरू कर दोगे, ठीक है, समझ में आ गई? ये तो झरना है और ये आप हो। अगर आपके पास, अगर आपके पास जो डायरेक्शंस हैं फ्लो की, आपकी और स्ट्रीम की, स्ट्रीम की और आपकी जो डायरेक्शन है वो ऑपोजिट हो, और एक केस बनता है कि स्ट्रीम की और आपकी जो डायरेक्शन है वो सेम हो, आपकी डायरेक्शन क्या होगी? अपवर्ड्स, और झरने की डायरेक्शन क्या होगी? डाउनवर्ड्स। मैं एक, एक लेमैन लैंग्वेज में समझा रही हूँ, लेकिन इसका कॉन्सेप्ट मैं आपको इसी से इलेबोरेट आगे करूंगी, ठीक है। जब भी हमारे पास डायरेक्शन ऑपोजिट होती है, डायरेक्शन ऑपोजिट होती है, हम उसको बोलते हैं अपस्ट्रीम, और जब भी हमारे पास डायरेक्शन सेम होती है हम उसको बोलते हैं डाउनस्ट्रीम, ठीक है। अब ये देखो, अप जा रहे हो आप, स्ट्रीम के ऊपर जा रहे हो, झरने के ऊपर जा रहे हो, तो उसको क्या बोलेंगे हम लोग? अपस्ट्रीम। और मान लो आप माउंटेन की इस चोटी पे खड़े हो, this is you, this is Munna, आपका नाम मुन्ना है, आप यहाँ पे खड़े हो, आपको नीचे आना है, तो झरना भी नीचे आ रहा है, आप भी नीचे आ रहे हो, किस डायरेक्शन में नीचे आ रहे हो? डाउनवर्ड्स, तो उसको हम लोग क्या बोलेंगे? डाउन स्ट्रीम बोलेंगे। क्या बोलेंगे हम लोग? डाउन स्ट्रीम बोलेंगे।
इतना क्लियर है सबको? I hope आपको इस एग्जाम्पल से क्लैरिटी अच्छी अच्छी मिली होगी। ओके, अब मैं आपको ना बोट का, और क्योंकि बोट यहाँ पे आएगी ना, आप थोड़ी आओगे, बोट का और स्ट्रीम का एग्जाम्पल दूंगी। देखो ये हमारे पास रिवर है, दिस इज अ रिवर, इसमें पानी बह रहा है। अब देखो पानी तो किसी एक डायरेक्शन से आता है ना, दो डायरेक्शन से तो पानी आता ही नहीं है। और यहाँ पे हमारे पास एक बोट भी है, दिस इज आवर बोट, सुंदर सी हमारी बोट। ठीक है, मुझे बोट तो बनानी नहीं आई बट ठीक है, काम चल जाएगा आपका। इसको हम थोड़ा सा और सुंदर बना देते हैं। ठीक है, ये हमारी बोट है। अब देखो मैं बोल रही हूँ कि पानी जो है ना वो कहाँ से आ रहा है, इस डायरेक्शन में आ रहा है। वेट फॉर अ सेकेंड, पानी इस डायरेक्शन में आ रहा है और बोट जो है वो इस डायरेक्शन में जा रही है। तो जब भी डायरेक्शन होती है ऑपोजिट, हम लोग उसको क्या बोलते हैं, अपस्ट्रीम। और जब भी मान लो अगर पानी भी इस डायरेक्शन में है, बोट भी इस डायरेक्शन में है, जब भी डायरेक्शन सेम होती है हम लोग उसको क्या बोलते हैं, डाउनस्ट्रीम। अगर आपके पास डायरेक्शन ऑपोजिट होगी, मतलब आपको ऐसे जाना पड़ेगा ऊपर, तो आपको चढ़ने में दिक्कत आएगी ना, आपको बहुत दिक्कत आएगी, पानी आपके ऊपर से आ रहा होगा, आप ऊपर चढ़ रहे होगे, मतलब प्रॉब्लम आएगी। प्रॉब्लम आएगी तो अपस्ट्रीम और प्रॉब्लम नहीं आएगी तो डाउनस्ट्रीम। आपको हमेशा इस चीज का सवाल दिया होगा, वो जस्ट मैंने आपको एक एग्जाम्पल के लिए समझाया था, एग्जाम्पल के तौर पर समझाया था, लेकिन आपके पास क्वेश्चंस बोट एंड स्ट्रीम के ही आएंगे। ठीक है, जब भी आपको दिया हो, जस्ट अ सेकेंड, हम्म, जब भी आपको दिया हो कि स्पीड ऑफ बोट, देखो बोट की कोई स्पीड होगी ना, बोट के अंदर भी तो मोटर लगी होती है ना, जब भी बोला होगा स्पीड ऑफ बोट तो वो डिनोट इस तरीके से करेगा speed of boat in still water, क्योंकि अगर हमें बोट की स्पीड जाननी है, अगर हमें बोट की स्पीड जाननी है तो खड़े पानी में देखो ना बोट कितना चल पा रही है, उसको हम लोग क्या बोलते हैं, यू, यू से डिनोट करते हैं। और एक आएगा आपके पास स्पीड ऑफ स्ट्रीम, स्ट्रीम का मतलब क्या है, धारा की स्पीड, मतलब ये झरने की कितनी स्पीड है, इसकी भी तो स्पीड है ना, रिवर के पानी की भी तो स्पीड है ना, तो इस पानी की स्पीड हमारे पास किससे डिनोट करेंगे, वी से। स्पीड ऑफ बोट किससे डिनोट करते हैं, यू से, और स्पीड ऑफ स्ट्रीम किससे डिनोट करते हैं, वी से। अब ध्यान दो, यहाँ पे हमारे पास अपस्ट्रीम और डाउनस्ट्रीम है। अपस्ट्रीम क्या होती है? जब डायरेक्शंस हमारे पास ऑपोजिट होती हैं, और डाउनस्ट्रीम क्या होती है? जब भी हमारे पास डायरेक्शन सेम होती है। उल्टा बोल दिया क्या? सही बोला मैंने। और यहाँ पे मैंने आपको अपस्ट्रीम डाउनस्ट्रीम का हिंदी नहीं बताया ना, चलो हिंदी भी यहीं पे बता देती हूँ। अपस्ट्रीम को हम लोग बोलते हैं ऊर्ध्व प्रवाह और डाउनस्ट्रीम को हम लोग बोलते हैं अनुप्रवाह, ठीक है, ओके। अब अपस्ट्रीम जब भी हमें स्पीड निकालनी होगी ना, कि हमें स्पीड निकालनी है कि स्पीड अपस्ट्रीम में कितनी है, तो हम लोग हमेशा किससे डिनोट करेंगे? U माइनस वी से, मतलब speed of boat minus speed of stream, नाव की स्पीड और धारा की स्पीड। स्पीड का मतलब क्या होता है? गति होता है। और अगर डाउनस्ट्रीम स्पीड निकालनी है या डाउनस्ट्रीम निकालना है तो उसको हम किससे डिनोट करते हैं? U प्लस वी। मतलब हम लोग क्या बोलते हैं? बोट की स्पीड प्लस स्ट्रीम की स्पीड, नाव की गति और धारा की गति, ठीक है, समझ में आ गई। अब यहीं से अगर मैं बोलूं कि आप मुझे निकाल के बताओ, अगर मुझे अपस्ट्रीम निकालना, अगर मुझे निकालना हो कि u की वैल्यू क्या है, मतलब स्पीड ऑफ बोट क्या है, तो स्पीड ऑफ बोट हमेशा होती है downstream plus upstream divided by two, और स्पीड ऑफ स्ट्रीम क्या होती है? Downstream minus upstream divided by two. अब आप बोलोगे मैम ये कैसे आया, तो देखो फॉर्मूला हमारे पास, हमने ये वाला फॉर्मूला यूज किया। अपस्ट्रीम हमारे पास है u माइनस वी, डाउनस्ट्रीम हमारे पास है u प्लस वी। इसको देखो कैंसिल आउट करो, टू यू किसके बराबर आ गया? अप प्लस डाउन के, तो u किसके बराबर आ गया? Up plus down divided by two. Similarly अगर यहीं से मैं v को ना कैंसिल करके u को कैंसिल कर दूं, up is u minus v, down is u plus v, minus minus minus, तो ये क्या हो जाएगा? Up minus down, u cancel out हो गया, कितना आ जाएगा? माइनस टू वी आ जाएगा। यहां से क्या आ जाएगा? माइनस हटाना है तो इस पे लगा दो, इसको हटा दो, तो downstream minus upstream divided by two क्या हो जाएगा? वी। इस तरीके से हमने इस फॉर्मूले की डेरिवेशन करी है। अब देखो एक और इंपॉर्टेंट चीज मैंने आपको बताया, एक होती है डाउनस्ट्रीम और एक होती है अपस्ट्रीम। ये स्पीड बता रही हूं मैं आपको। डाउनस्ट्रीम मतलब आप लोग सेम डायरेक्शन में आ रहे हो इस तरीके से, और अपस्ट्रीम मतलब आप लोग ऑपोजिट डायरेक्शन में जा रहे हो, मतलब इस तरीके से। तो सीधी बात है यार, अगर आप पानी के साथ साथ आ रहे हो, मान लो आप ऊपर खड़े हो माउंटेन के, आपको नीचे आना है और नीचे झरना गिरना है, झरने के थ्रू आओगे तो आप जल्दी पहुंच जाओगे, आपकी स्पीड क्या होगी, तेज होगी, और आपको टाइम क्या लगेगा, कम लगेगा, है ना, बहुत जल्दी पहुंच जाओगे। लेकिन अगर इसी झरने पे आपको नीचे से ऊपर जाना है, झरना ऊपर से नीचे गिर रहा है और आपको नीचे से ऊपर जाना है, मतलब आपको बहुत दिक्कत आएगी, आपकी स्पीड क्या होगी, कम होगी, और आपको टाइम क्या लगेगा, ज्यादा लगेगा। ये चीज बहुत ही बेसिक थी, बहुत ही एकदम समझ आने वाली थी, और ना भी बताती तो भी आपको समझ में आई जाती, बट ये बतानी भी जरूरी थी, ठीक है। अब एक लास्ट कॉन्सेप्ट आपको मैं बताऊंगी। Which colour should I take? Blue. एक कॉन्सेप्ट आता है, जब भी आपको डिस्टेंस जो दिया होता है ना, डिस्टेंस जो दिया होता है वो कांस्टेंट हो, डिस्टेंस क्या हो, कांस्टेंट हो, मतलब सेम हो, तो उस केस में जो टाइम ऑफ अपस्ट्रीम होता है और टाइम ऑफ डाउनस्ट्रीम होता है उसका रेशियो कैसे निकलता है, u plus v divided by u minus v। जैसे मैंने आपको उसमें बताया था ना, हमने एक लास्ट चैप्टर किया था टाइम डिस्टेंस एंड स्पीड का, उसमें भी हम लोगों ने ऐसे कुछ कांस्टेंट की बात करी थी, आपको याद होगा। तो अगर हमारे पास इस केस में डिस्टेंस कांस्टेंट होता है तो हम लोग टाइम ऑफ अपस्ट्रीम और डाउनस्ट्रीम कैसे निकाल सकते हैं, u plus v divided by u minus v। अब आप बोलोगे मैम इसका डेरिवेशन दो, तो मैं डेरिवेशन भी आपको दे देती हूँ। देखो, मुझे टाइम ऑफ अपस्ट्रीम निकालना है, टाइम ऑफ अपस्ट्रीम हो जाएगा और स्पीड क्या हो जाएगी, u minus we. और मुझे डाउनस्ट्रीम का निकालना है, तो ये टाइम क्या हो जाएगा, टाइम ऑफ डाउनस्ट्रीम, और स्पीड कितनी हो जाएगी, u plus v। Distance मेरे पास सेम है, अपस्ट्रीम का मुझे क्या निकालना है, स्पीड निकालनी है। अपस्ट्रीम का मुझे क्या निकालना है, टाइम निकालना, मान लो टाइम निकालना है। टाइम किसके बराबर होता है, डिस्टेंस अपॉन स्पीड, और टाइम कितने किसके बराबर होता है, डिस्टेंस अपॉन स्पीड। मैं बोल रही हूँ डिस्टेंस सेम है, मैं बोल रही हूँ डिस्टेंस सेम है, तो अगर डिस्टेंस सेम है तो ये time of upstream u minus v ऐसे बोल सकती हूँ, और अगर ये d है equals to time of downstream u plus v बोल सकती हूँ। डिस्टेंस सेम है तो दोनों इक्वेशंस आप इक्वल रख सकते हो, u minus we बराबर टाइम ऑफ डाउन U plus V. इस इक्वेशन को आपने सॉल्व किया, time of up divided by time of down किस किसके बराबर आ गया, u plus V divided by u minus V के। तो ये आपकी इसकी डेरिवेशन थी जो मैंने आपको ये चीज़ बताई है। अगर आपका टाइम वेस्ट ना हो तो आप इस तरीके से करो, आपको बेसिक से चलना है तो मैंने आपको बेसिक तरीका भी बता दिया है, ठीक है। जस्ट देखो कोई शॉर्टकट नहीं है, डेरिवेशन नहीं है, आपको सीधा याद रखना है, आप सीधा याद रखो, आपको बेसिक से चलना है बेसिक से चलो, चॉइस इज योर्स, बट हाँ ये चीज़ इस तरीके से होती है, ठीक है। समझ में आ गई, I hope इतना क्लियर होगा। अब इसके अंदर वेरिएंट्स आ सकते हैं, देखो मैं टाइम को भी कांस्टेंट रख सकती हूँ, स्पीड मेरी कांस्टेंट कभी नहीं हो सकती, अपस्ट्रीम डाउनस्ट्रीम स्पीड हमेशा अलग होती है। टाइम को भी मैं कांस्टेंट अगर रखना चाहूँ तो मैं रख नहीं सकती क्योंकि अपस्ट्रीम में ज़्यादा टाइम लगता है और डाउनस्ट्रीम में कम टाइम लगता है। तो ये दोनों फैक्टर्स तो हमेशा चेंज ही रहेंगे, डिस्टेंस हमारा सेम हो सकता है। अब हम लोग क्या करेंगे, क्वेश्चंस करेंगे जिससे ना आपको थोड़ा अच्छे से समझ में आ जाए थोड़ा। A man swims downstream from point one to point another which is 6 kilometer apart in 1.5 hours. ये एक पॉइंट है, ये दूसरा पॉइंट है। जो मैन है ना वो इस पॉइंट से इस पॉइंट पे स्विम कर रहा है। डिस्टेंस कितना है, 6 किलोमीटर, और टाइम उसको कितना लग रहा है, 1.5 घंटा। ये देखो किलोमीटर भी आर भी है तो हमारे पास यूनिट सही है अभी तक। It covers the distance upstream in 2 hours. Upstream में टाइम कितना लेता है वो, 2 आवर्स। हमें क्या निकालना है, speed of the man in still water. Speed of the man in still water या speed of the boat in still water. इसको बोट ही पढ़ो आप, इसको भी बोट ही पढ़ो आप, ऑब्जेक्ट ही है ना, इसको हम यू से डिनोट करते हैं, ठीक है, समझ में आ गई। तो देखो मेरे को पता है कि अपस्ट्रीम स्पीड मेरे पास क्या होती है, अपस्ट्रीम स्पीड मेरे पास क्या होती है, u minus we होती है। अपस्ट्रीम का टाइम मुझे दिया हुआ है 2 घंटे और अपस्ट्रीम का डिस्टेंस मेरे पास है कितना, 6 किलोमीटर, ठीक है, समझ में आ गई। डाउनस्ट्रीम का अगर डिस्टेंस 6 किलोमीटर है और सेम डिस्टेंस उसने बोला है तो अपस्ट्रीम का भी 6 किलोमीटर होगा। अगर मैं डाउनस्ट्रीम की बात करूं तो उसको टाइम कितना लगा, 1.5 घंटा। डाउनस्ट्रीम की स्पीड कितनी होती है, u plus we, time मैंने आपको बता दिया 1.5 घंटा, और डिस्टेंस कितना है, 6 किलोमीटर। डिस्टेंस देख लो आप सेम है, तो यहाँ पे टाइम आपके पास है, डिस्टेंस आपके पास है, स्पीड किसके बराबर हो जाएगी, distance upon time, that is 3 kilometre per hour. और अगर इधर से बात करूं तो स्पीड किसके बराबर हो जाएगी, distance upon time, that is 4 kilometre per hour.
आपको पता है u माइनस we कितना है तीन और u प्लस we कितना है आपके पास चार, तो इसको कैंसिल आउट कर दो, टू यू बराबर कितना हो जाएगा सात, तो u बराबर कितना हो जाएगा seven by two which equals to three point five kilometre per hour, three point five kilometre per hour. अब आप बोलोगे मैम आपने अभी अभी तो सिखाया था कि डिस्टेंस कांस्टेंट हो तो आपको क्या लेना होता है, बोलोगे ना आप अभी यही सोच रहे होगे ना कि time of upstream divided by time of downstream, u plus v, u minus v. आप यही सोच रहे होगे कि मैम आपने ये क्यों नहीं लिया। तो देखो यहाँ पे हमारे पास u और v दोनों मिसिंग है, यहाँ पे हमारे पास u और v दोनों ही मिसिंग है, तो हम लोगों ने ऑप्ट किया कि हम इससे चलें। अगर एक वैल्यू भी गिवन होती तो हम लोग निकाल सकते थे, बट क्योंकि दोनों मिसिंग हैं तो आंसर इसके अंदर u और v के टर्म्स में ही रह जाएगा, फिर हमको फिर इस, अ, इक्वेशन में इसको डालना पड़ेगा। तो इट्स बेटर कि हम लोग सीधा ही उससे करें। जब आपको कुछ ना कुछ एक एलिमेंट डेफिनेटली गिवन हो या टाइम निकालना हो तो हम लोग इस एलिमेंट को यूज करने वाले हैं। ठीक है, प्रैक्टिकल अप्रोच हमने इसमें देख ली है। आगे चलते हैं। A boat takes eight hours to cover a distance while traveling upstream. तो अपस्ट्रीम का डिस्टेंस, अ, डिस्टेंस हमें नहीं पता, टाइम हमें पता है आठ घंटे है। Whereas in traveling downstream it takes six hours. तो डाउनस्ट्रीम में क्या है, डिस्टेंस नहीं पता, टाइम है six hours. If the speed of stream is four kilometre per hour, speed कितनी है फोर किलोमीटर पर आवर। दोनों में स्ट्रीम की स्पीड सेम रहेगी क्योंकि धारा की गति तो सेम होगी ना, धारा, धारा तो अपनी गति से चल रही है, चेंज तो हम, हम हो रहे हैं ना, या चेंज तो बोट हो रही है ना। धारा की गति जो है वो हम लोग कांस्टेंट ही लेंगे हर एक केस में। Then what is the speed of the boat in still water, हमें क्या निकालना है, यू निकालना है। क्लियर, समझ में आ गई? अब यहाँ पे ध्यान दो, डिस्टेंस आपको उसने नहीं बोला, डिस्टेंस नहीं बोला, लेकिन उसने बोला अपस्ट्रीम भी जा रहा है और डाउनस्ट्रीम भी आ रहा है, मतलब डिस्टेंस हम लोग क्या मानेंगे, डिस्टेंस इज कांस्टेंट, क्योंकि उसने डिस्टेंस की कोई बात ही नहीं करी। डिस्टेंस इज कांस्टेंट, जब भी डिस्टेंस कांस्टेंट होता है तो हम लोग कौन सा गोल्डन रूल अप्लाई करते हैं, time of upstream divided by time of downstream equals to U plus V divided by U minus V. देखो इसके अंदर वी गिवन है, वी गिवन है इसलिए फॉर्मूला यूज हो रहा है। अगर वी गिवन ना होता तो हम लोग किसी और चीज से करते हैं, हम लोग बेसिक फॉर्मूला से करते हैं। टाइम ऑफ अपस्ट्रीम कितना है आठ, डाउनस्ट्रीम कितना है छह, यू कितना है नहीं पता, वी कितना है चार, यू माइनस चार।
ठीक है, इसको सॉल्व कर लेंगे फोर और थ्री, तो three u, sorry four u minus sixteen बराबर कितना आ जाएगा, थ्री यू प्लस ट्वेल्व। तो यू किसके बराबर आ जाएगा, अट्ठाईस के। यू किसके बराबर आ जाएगा, अट्ठाईस के। तो यू ही फाइंड करना था, twenty eight kilometre per hour. Basic से करते तो डिस्टेंस किसके बराबर होता, स्पीड इनटू अपस्ट्रीम का टाइम। फिर डिस्टेंस किसके बराबर होता, स्पीड इनटू डाउनस्ट्रीम का टाइम। फिर इसको आप लेके दोनों डिस्टेंसेस को सॉल्व कर लेते, v हमारे पास फोर था इस तरीके से, तो u minus four into eight बराबर हो जाता u minus four into six. फिर उसको सॉल्व करते तो भी u कितना आता, अट्ठाईस ही आता। तो इट्स बेटर कि इसी से ही कर लो, क्योंकि एक एलिमेंट ऑलरेडी हमारे पास यहाँ पे था। आगे देखो, a boat can travel 20 kilometer downstream in 24 minutes. This is minutes and this is kilometer. हमें आंसर किस में पूछा है, मिनट्स में, हमें सेकंड्स में नहीं पूछा। तो समझदारी इसी में है कि हम लोग क्या करें, इसको एक बार आवर्स में कन्वर्ट कर लें, क्योंकि आवर्स और मिनट्स का खेल इजी होगा। अगर मैं सेकंड्स में लेके जाऊं तो मुझे इस, इसको भी मीटर में करना पड़ जाएगा। फिर समझ में आ गया, इसको आवर्स में कर लेते हैं। तो यहाँ पे अगर मैं डाउन की बात करूं, डिस्टेंस हमारे पास है ट्वेंटी किलोमीटर, टाइम कितना है चौबीस मिनट, आवर्स में कन्वर्ट करना है डिवाइडेड बाय सिक्सटी, तो कितना आ जाएगा two by five hours, twelve से काट दो, टू बाय फाइव आवर्स आ गए। The ratio of speed of boat in still water to speed of stream is four is to one. U और वी का रेशियो कितना है, फोर इज टू वन है। How much time will the boat take to cover fifteen kilometre upstream? Upstream का हमें निकालना है, डिस्टेंस हमें पता है पंद्रह किलोमीटर है, टाइम हमें निकालना है। ठीक है, हमें इंफॉर्मेशन किसके बारे में गिवन है, डाउनस्ट्रीम के बारे में गिवन है, तो हम लोग डाउनस्ट्रीम से ही शुरू करने वाले हैं इसको। डाउनस्ट्रीम में डिस्टेंस हमारे, हमारे पास कितना है ट्वेंटी और टाइम कितना है टू बाय फाइव। तो क्या हम लोग स्पीड निकाल सकते हैं? स्पीड ऑफ डाउनस्ट्रीम कितना निकल जाएगा, distance upon time, distance upon time निकलेगा। और स्पीड ऑफ डाउनस्ट्रीम होता कितना है, you plus we होता है। कितना निकलेगा, ये काट देते हैं, फिफ्टी निकल जाएगा। U कितना है हमारे पास फोर और v कितना है वन, तो फोर एक्स बोल सकते हैं और इसको x बोल सकते हैं। दैट मीन्स फाइव एक्स किसके बराबर आ गया फिफ्टी के, तो x किसके बराबर आ गया दस के, विच मीन्स u की वैल्यू हमारे पास चालीस आ जाएगी और v की वैल्यू हमारे पास दस आ जाएगी। हमें टाइम निकालना है अपस्ट्रीम का, तो स्पीड कितनी होती है इसकी, u minus v, that is forty minus ten is thirty, थर्टी निकल जाएगा, टाइम निकाल लो, कितना आ जाएगा, distance upon speed, that is one by two hours. और अगर इसको मिनट्स में करना है तो हम लोग आधे घंटे को क्या बोलते हैं, थर्टी मिनट्स, या फिर मल्टीप्लाई बाय सिक्सटी कर दो मिनट्स में करने के लिए, कितना आ जाएगा, thirty minutes. Option number D will be your answer. I hope आपको ये वाला क्वेश्चन भी अच्छे से क्लियर होगा। ठीक है, नेक्स्ट पे चलते हैं। देखो क्वेश्चंस करेंगे ना तभी समझ में आने लगेगा। Speed of boat in still water is 18 kilometre per hour. U की वैल्यू कितनी है, 18 है, and speed of stream is 3 kilometre per hour. V की स्पीड कितनी है, 3 है। ओवरऑल बताया इसने, ना अप बोला इसने ना डाउन बोला इसने। It takes 11 hours in total to row upstream from point X to Y and downstream from point Y to Z. एक पॉइंट हमारे पास है x to Y जिसमें ये अपस्ट्रीम चलता है, और एक है y to Z जिसमें ये डाउनस्ट्रीम चलता है, और दोनों का टाइम मिला के इसके पास कितना है, 11 घंटे। If the distance from X to Y is one third of the distance between Y and Z, जितना Y और Z का डिस्टेंस है उसका ये वाला डिस्टेंस क्या है, वन थर्ड है। तो मैं बोलते, बोल देती हूँ Y और Z का डिस्टेंस है थ्री एक्स, तो इसका कितना हो जाएगा X, that is three x by three which is equals to X, मान सकते हैं। Then what is the total distance travelled by the boat both upstream and downstream. हमें किसकी वैल्यू फाइंड करनी पड़ेगी, फोर एक्स की। अपस्ट्रीम और डाउनस्ट्रीम पूछा है, मतलब x to y भी पूछा है, y to z भी पूछा है, मतलब हमारे पास किसकी वैल्यू होनी चाहिए, फोर एक्स की वैल्यू होनी चाहिए। किसकी होनी चाहिए, फोर एक्स की वैल्यू होनी चाहिए। ध्यान दो, सबसे पहले x से y वो कहाँ चला है, अपस्ट्रीम, और y से z वो कहाँ चला है, डाउनस्ट्रीम। और हमें टाइम फैक्टर दिया हुआ है कितने हैं टोटल, 11 घंटे। डाउनस्ट्रीम में जितना टाइम लगा प्लस अपस्ट्रीम में जितना टाइम लगा वो किसके बराबर है, 11 घंटे के। डाउनस्ट्रीम का टाइम क्या होता है, डिस्टेंस अपॉन स्पीड। डाउनस्ट्रीम का टाइम क्या होता है, डिस्टेंस अपॉन स्पीड। डिस्टेंस कितना है डाउनस्ट्रीम का, थ्री एक्स, और स्पीड कितनी होती है, u plus v, that is 21। Upstream का टाइम, अ, निकालने के लिए डिस्टेंस कितना है x, और स्पीड क्या होती है u minus v, 18 minus three is 15 बराबर 11। समझ में आ रहा है इतना? I hope इतना क्लियर होगा। इसको काट देंगे 7 से, 15 और 7 का एलसीएम ले लो, कितना आ जाएगा हंड्रेड एंड, उम, हंड्रेड एंड फाइव आ जाएगा। Fifteen x plus seven x किसके बराबर? इलेवन के बराबर। Twenty two x divided by एक सौ पांच किसके बराबर? ग्यारह के। ये हो जाएगा दो। एक्स की वैल्यू कितनी आ रही है मेरे पास? फिफ्टी टू पॉइंट फाइव। कितनी आ रही है? फिफ्टी टू पॉइंट फाइव। हमें किसकी वैल्यू निकालनी है? फोर एक्स की। तो फिफ्टी टू पॉइंट फाइव का डबल करो, आपके पास कितना आता है? एक सौ पांच। एक सौ पांच का फिर डबल कर दो, आपके पास कितना होता है? दो सौ दस। कितना होता है? दो सौ दस। Option number three will be your answer. Fifty two point five का इंटू फोर करना है ना, इसको इंटू टू करो कितना आएगा? एक सौ पांच। फिर इसको इंटू टू कर दो कितना आ जाएगा? दो सौ दस। क्लियर? समझ में आ गई? डबल और डबल कर दो तो आ जाएगा। दो सौ दस आपका आंसर बन गया। अब एक और क्वेश्चन देखते हैं। A boat can cover 40 kilometer upstream and 60 kilometer downstream together in th- 13 hours. तो अपस्ट्रीम का 40 किलोमीटर और डाउनस्ट्रीम का 60 किलोमीटर कितनी देर में कवर करती है? 13 घंटे में। Also it can cover 50 kilometre upstream and 72 kilo downstream kilometre downstream in 16 hours. Upstream का कितना? 50 किलोमीटर और डाउनस्ट्रीम का कितना? 72 किलोमीटर कितने घंटे में? 16 घंटे में। हमें किसकी स्पीड बतानी है? Speed of boat in still water, मतलब यू की वैल्यू निकालनी है। देखो टाइम फैक्टर हमारे पास है, टाइम फैक्टर है तो अपस्ट्रीम का टाइम प्लस डाउनस्ट्रीम का टाइम किसके बराबर होगा? 13 के। फिर इस केस में अपस्ट्रीम का टाइम प्लस डाउनस्ट्रीम का टाइम किसके बराबर होगा? 16 घंटे के। टाइम कैसे निकलता है? Distance upon speed. डिस्टेंस हमें नहीं पता, डिस्टेंस हमें नहीं पता, और डिस्टेंस हमें पता है ना 40 किलोमीटर, सॉरी, और स्पीड कितनी होती है? U minus V plus 60 kilometre U plus V किसके बराबर आ गया? 13 के। 50 kilometre u minus v plus 72 kilometre u plus v किसके बराबर आ गया? 16 के। This is equation 1, this is equation 2। Solve करना है तो आप लोग क्या मानोगे? आप लोग मान लो कि 1 बाई यू माइनस वी को आप बोलोगे ए और 1 बाई यू प्लस वी को आप बोलोगे बी। तो ये कितना आ जाएगा? 40 ए प्लस 60 बी बराबर 13 और 50 ए प्लस 72 बी बराबर 16। दोनों को सॉल्व कर सकते हो। 40 को 50, 40 और 50 को इक्वलाइज कर दो, 40 और 50 को इक्वलाइज कर दो। मैं बोलती हूँ 200 ए, इसको 50 से मल्टीप्लाई कर दो पूरी इक्वेशन को, ठीक है, प्लस थ्री हंड्रेड बी, थ्री हंड्रेड ही आएगा ना, नहीं थ्री थाउजेंड आएगा, ये टू थाउजेंड ए हो जाएगा, इसको फाइव से कर दो यार, बराबर सिक्सटी फाइव, इस पूरे को फोर से मल्टीप्लाई कर दो, two hundred A plus two eighty eight B बराबर सिक्सटीन फोर जार sixty four minus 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 twelve B बराबर कितना आया वन, तो बी की वैल्यू कितनी आ गई वन बाय ट्वेल्व, बी की वैल्यू कितनी आ गई वन बाय ट्वेल्व। बी को हमने क्या माना था वन प्लस यू, ये माना था इक्वल्स टू वन बाय ट्वेल्व, तो यू प्लस वी की वैल्यू कितनी आ गई बारह आ गई। अगर बी की वैल्यू वन बाय ट्वेल्व है, इसको वन बाय ट्वेल्व से सब्सटीट्यूट कर दो, कितना आ जाएगा छः, तो fifty A plus six equals to sixteen, तो five A sorry fifty A, fifty A बराबर कितना आ जाएगा दस, तो ए की वैल्यू कितनी आ जाएगी वन बाय फाइव। अगर ए की वैल्यू वन बाय फाइव है मतलब one by U minus V कितना है one by five, that means U minus V कितना हो जाएगा फाइव। अब हमें वैल्यू किसकी निकालनी है, यू की निकालनी है, तो निकाल लेते हैं, दोनों इक्वेशंस को रख देंगे। यू की वैल्यू निकालनी है, हमारे पास डाउन स्ट्रीम की आ चुकी है, हमारे पास अपस्ट्रीम की आ चुकी है, तो यू की वैल्यू क्या होती है down plus up divided by two. क्या होती है down plus up divided by two. Starting में समझाया था, तो सेवनटीन डिवाइडेड बाय टू कितना होता है एट पॉइंट फाइव, कितना होता है eight point five. Option number C will be your answer. ठीक है, चले नेक्स्ट क्वेश्चन पे। The speed of boat A is fifty percent more than the speed of boat B in still water. ये बोट ए हमारे पास है और ये बोट बी हमारे पास है। Speed of boat A in still water जो है वो speed of boat B in still water से पचास परसेंट ज्यादा है। अगर बी की सौ परसेंट है तो ए की कितनी हो जाएगी डेढ़ सौ परसेंट। अगर बी की दो है तो ए की कितनी हो जाएगी तीन, मतलब three x and two x. If the both the boat starts in a lake at the same time from point P downstream at the same time and reach Q, देखो ये P से शुरू करते हैं किसी एक पॉइंट से कहीं जाने के लिए, डाउनस्ट्रीम पे सेम टाइम पे Q पे पहुंचने के लिए जो 72 किलोमीटर है अवे P से, 72 किलोमीटर इनके बीच का डिस्टेंस है, इस डायरेक्शन में जा रहे हैं, डाउनस्ट्रीम जा रहे हैं दोनों जने। Boat A lost 120 minutes during the journey because the engine did not work properly. अगर बोट ए ने 120 मिनट यानी कि दो घंटे लूज कर दिए, यानी कि वो पीछे रह गई, मतलब बोट बी जब फिनिश लाइन पे पहुंची यहाँ पे, तो उससे पीछे थी कौन? बोट ए, और दोनों के टाइम का डिफरेंस कितना था? 120 मिनट्स। इसका मतलब यही हुआ ना, दो घंटे की वजह से वो हार गई ना। Then find the time taken by boat A given that the distance in upstream, given that boat A to cover given distance in upstream with 50% of its speed. Boat A का जो डिस्टेंस है वो 50% स्पीड, स्पीड से वो कवर करता है। और ये हिंदी में 20 नहीं है, 120 है। उसी समय नाव ए 120 मिनट की यात्रा के दौरान खो गया क्योंकि इंजन ठीक से काम नहीं कर रहा था। इसमें यहाँ पे ये कर लो यार, 120 मिनट से हार गया वो। लॉस्ट 120 मिनट्स का मतलब क्या है कि वो 120 मिनट से हार गया, ठीक है। इसको हिंदी को प्लीज ठीक कर लेना, मैंने जस्ट इस पे देख लिया, नजर मार लिया। देखो अब यू हमें पता है, क्लियर। We अगर हम जानना चाहें तो उसने बोला है स्टिल वाटर में है, क्या खड़े पानी में पानी की कोई स्पीड होती है? कोई स्पीड नहीं होती, मतलब वी यहाँ पे क्या रहने वाला है? निल रहने वाला है। वी यहाँ पे क्या रहेगा? निल रहेगा। क्लियर। हमें यहाँ पे टाइम फैक्टर पता है कि दो घंटे की वजह से ए जो है वो हार गया, मतलब ए को डेफिनेटली दो घंटे ज्यादा लगे ना फिनिश लाइन तक पहुँचने के लिए। अगर दोनों डाउनस्ट्रीम में चल रहे हैं, ए का इंजन खराब हुआ तो मतलब ए को दो घंटे ज्यादा लगेंगे। मैं बोलती हूँ अगर मुझे बी का टाइम निकालना है, which is distance upon speed, clear. Distance मेरे पास कितना है? 72, स्पीड मेरे पास कितनी है यहाँ पे? 2x, मतलब 36 बाय एक्स। और अगर मुझे ए का टाइम निकालना है तो मैं क्या बोलूंगी? डिस्टेंस अपॉन स्पीड। डिस्टेंस मेरे पास कितना है? 72, स्पीड मेरे पास कितनी है? 3x, क्योंकि v का रोल ही नहीं है। कितनी आ जाएगी? 24। हमें पता है बी और ए के टाइम का डिफरेंस कितना है? दो घंटे। तो बी का टाइम माइनस ए का टाइम डिफरेंस कितना है? दो घंटे का। 120 मिनट्स मतलब दो घंटे। और हमने दो घंटे क्यों लिए? क्योंकि मेरे पास यूनिट क्या चल रही है? किलोमीटर पर आवर, तो मैं मिनट्स में नहीं ले सकती हूँ। वन बाई एक्स कॉमन आया, बारह इक्वल्स टू टू, कितना आ जाएगा? छः। तो एक्स की वैल्यू कितनी आ गई? छः। अगर एक्स की वैल्यू छः आई तो मेरे पास बोट ए की स्पीड कितनी हो जाएगी? 18, और बोट बी की स्पीड कितनी हो जाएगी? 12। उसने क्या पूछा है? Find the time taken by boat A to cover the distance in upstream with 50% of its speed. 50% इसकी स्पीड का मतलब, 50% इसकी स्पीड का मतलब मेरे पास क्या हुआ? 9 हो गया, डेफिनेटली 9 हो गया। तो अपस्ट्रीम में ए की स्पीड कितनी है? 9। हमें टाइम निकालना है और हमारे पास डिस्टेंस कितना है? 72, यही है।
तो टाइम निकाल लो, डिस्टेंस अपॉन स्पीड कितना आ जाएगा? 8 आवर्स। कितना आ जाएगा? 8 hours. Option number A will be your answer. अगले क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। Speed of boat in still water is 40 kilometre per hour and speed of stream is 20 kilometre per hour. U की स्पीड कितनी है? 40 और वी की स्पीड कितनी है? 20। The distance between point A and point B is 480 kilometre. A और बी का डिस्टेंस कितना है? 480 kilometre. Boat A started travelling downstream from A to B. In the mid-, midway it is powered by an engine due to which the speed of the boat increased. Boat A जो है डाउनस्ट्रीम जा रही थी, ठीक है, ए से बी डाउनस्ट्रीम जा रही थी, लेकिन मिडवे में उसको क्या हो गया, उसका इंजन पावर्ड हो गया, ज्यादा उसकी स्पीड बन गई, ज्यादा उसको पावर मिल गई, तो उसकी स्पीड क्या हो गई, इंक्रीज हो गई। मतलब यहाँ तक जो स्पीड थी, मान लो एक्स थी, तो इसके आगे एक्स प्लस समथिंग ही होने वाली, क्योंकि स्पीड इंक्रीज हुई है। Now the boat reached point B and started back from point A with the help of the same engine. Same engine मतलब जिसकी स्पीड क्या हुई है, इंक्रीज्ड स्पीड है, जिसकी स्पीड क्या है, इंक्रीज्ड स्पीड है। यहाँ तक तो वो पहुँच गई, लेकिन अब उसने बी से ए दोबारा आई। अगर यहाँ पे वो डाउन स्ट्रीम चल रही थी तो वापस आएगी तो कौन सी स्ट्रीम हो जाएगी, अपस्ट्रीम हो जाएगी। It took 19 hours for the journey. 19 hours मतलब डाउनस्ट्रीम का टाइम, पूरा डाउनस्ट्रीम का टाइम प्लस पूरा अपस्ट्रीम का टाइम कितने घंटे हैं, 19 आवर्स है। Then with the help of the engine the speed of the boat increased by how many kilometres. उसने बोला है कि कितने किलोमीटर पर आवर से स्पीड जो है बढ़ गई थी, मतलब हमें ये वाला एलिमेंट निकालना है। क्लियर? अब देखो यहाँ पे हमारे पास यू और वी तो डेफिनेटली है, तो मेरे पास यू और वी, अगर मैं ओरिजिनल डाउनस्ट्रीम स्पीड की, अ, डाउनस्ट्रीम स्पीड निकालूं तो u प्लस वी, मेरे पास स्पीड कितनी आ जाएगी, 60, 60 आ जाएगी ना, डेफिनेटली आ जाएगी। अब देखो तो डाउनस्ट्रीम यहाँ पे 60 थी, इसके बाद उसके इंजन को पावर मिली तो कितनी हो गई, 60 प्लस एक्स हो गई। और अपस्ट्रीम में भी कितनी आती है वो, 60 प्लस एक्स से, क्योंकि सेम स्पीड से सेम इंजन की मदद से आ रही है ना, सेम इंजन मतलब बढ़ा हुआ इंजन ना, मतलब इंक्रीज्ड स्पीड का इंजन ना। तो देखो, देखो उसने यहाँ पे बोला था मिडवे में उसके इंजन को पावर मिली। मिडवे का मतलब क्या होता है, मिडवे का मतलब क्या होता है, दोनों के इक्वल टुकड़े किए, मिड पार्टीशन किया, 480 का इक्वल टुकड़ा किया तो 240 इधर 240 इधर हो गया। तो डाउनस्ट्रीम को हम लोग दो पार्ट्स में डिवाइड करते हैं, एक तो ओल्ड इंजन के साथ, एक न्यू इंजन के साथ, और अपस्ट्रीम तो न्यू इंजन के साथ ही चल रहा है। डिस्टेंस मेरे पास ओल्ड में कितना था, 240, और स्पीड कितनी थी, 60।
डाउन फिर न्यू में कितना था? 240, स्पीड कितनी थी? 60 प्लस एक्स। फिर पूरे के पूरे अपस्ट्रीम में कितना था? 480, स्पीड कितनी थी? 60 प्लस एक्स बराबर कितना? 19। इसको काट देंगे तो कितना आ जाएगा? 4। तो 240 divided by 60 plus x plus 480 divided by 60 plus x, u minus v होगा ना, एक मिनट, u minus we होगा ना इसमें, तो u minus we करना है ना अपस्ट्रीम का, सॉरी, कितना हो जाएगा? 20 प्लस एक्स हो जाएगा। अब मैंने 20 प्लस एक्स यहाँ पे क्यों बोला, क्योंकि देखो u है 40, v है 20 और मेरे पास x की और एडिशन हुई थी ना, कितना आ जाएगा? 20 प्लस एक्स। ये चीज मैंने गलत ले ली यहाँ पे, एक मिनट, 20 20 कितना आ जाएगा? 15, क्योंकि 4 को मैं इधर ले आई। अब आपको जस्ट क्या करना है इसके अंदर, कॉमन ले लेते हैं, 15 से काट लेते हैं, 15 वन जार 15, 15 सिक्स जार और 15 थ्री जार 45, 15 टू जार 30। 16 मैंने कॉमन लिया, 1 by sixty plus x plus two by twenty plus x कितना आ जाएगा? 1 आ जाएगा, क्योंकि 15 से काट दिया ना मैंने। तो अब देखो आप ऑप्शन से इसको उठा सकते हो। ऑप्शन से कैसे उठा सकते हो? x की जगह 16 रख के देख लो, क्योंकि ये हमारी क्या है, इंक्री-, इंक्रीज हुई हुई स्पीड है, मतलब कितनी स्पीड का एडिशन लगा है। x की जगह 16 रखोगे अगर आप, तो ये वन बाई सेवेंटी सिक्स हो जाएगा, plus one by two by कितना हो जाएगा, 36 हो जाएगा। वन बाई सिक्सटीन के बराबर आना चाहिए, 16 को मैं इधर ले गई तो ये हो जाएगा वन बाई एटीन। इसको सॉल्व कर लेंगे तो आई डोंट थिंक सो कि वन बाई सिक्सटीन के बराबर ही आने वाला है। 20 से करके देखते हैं, one by eighty plus two by forty बराबर वन बाई सिक्सटीन। तो इसको सॉल्व कर लेंगे, 80 एलसीएम लिया, वन प्लस फोर बराबर वन बाई सिक्सटीन, तो फाइव बाई एट्टी कितना होता है, वन बाई सिक्सटीन ही होता है, मतलब ऑप्शन नंबर बी आपका आंसर बन जाएगा। इसको अगर आप ऑप्शन से करोगे तो इजी लगेगा, ऑप्शन से नहीं करोगे तो फिर इक्वेशन बनाते ही रह जाओगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। देखो, Rohit can row a boat 65 kilometre upstream and 130 kilometre downstream in 23 hours. 65 kilometre up, 130 kilometre down, कितने घंटे में? 23 आवर्स में। Whereas he can swim 45 kilometer up and 104 kilometer down in 17 hours. Up plus 104 kilometer down in 17 hours. हमें वैल्यू किसकी निकालनी है? बोट यू की वैल्यू निकालनी है और वी की वैल्यू निकालनी है। देखो मैंने आपको यहाँ पे पीछे एक क्वेश्चन कराया था, दिखा देती हूँ आपको मैं, ये वाला क्वेश्चन करवा दिया मैंने आपको, ये इसका सिमिलर क्वेश्चन है। Now this question is your homework, ये क्वेश्चन आपका होमवर्क है। आंसर मैं आपको बता देती हूँ ताकि आंसर आपको ढूँढने में दिक्कत ना हो। इसका आंसर है नाइन एंड फोर। यू और वी की वैल्यू कितनी है? नाइन एंड फोर। इसको आप खुद से करोगे, खुद से करके देखोगे, प्रॉपर तरीके से करोगे और आप मुझे बताओगे कि आपका आंसर सही निकला है या नहीं निकला। आंसर मैंने पहले इसलिए बता दिया क्योंकि कई बार मेरे से रह जाता है कमेंट सेक्शन में आप रिप्लाई करना कि इसका आंसर था क्या। आंसर पहले से बता दिया, होमवर्क आपका ही, आप अच्छे से इसको करोगे। क्लियर, समझ में आ गई? नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Two motor boats A and B started simultaneously, मतलब बराबर शुरू किया, to travel towards each other from point X towards point Y, upstream and downstream respectively. ये पॉइंट एक्स है, ये पॉइंट वाई है। दो मोटर बोट ने शुरू किया, ए ने यहाँ से और बी ने यहाँ से। ए जाता है अपस्ट्रीम और बी जाता है डाउनस्ट्रीम। इसने क्वेश्चन में यही बोला है। And they meet each other at 15 hours. यहाँ कहीं किसी पॉइंट पे मिलते हैं, कितने घंटे बाद या कितने घंटे में? 15 आवर्स में। Speed of motor boat A in still water is twice the speed of motor boat B in still water. अगर मैं ए की बात करूँ, यू और वी, अगर बी की स्पीड स्टिल वाटर की एक्स है तो ए की कितनी होगी? डबल होगी, टू एक्स हो जाएगी। What is the distance between point X and point Y, हमें फाइंड करना है। हमें क्या फाइंड करना है? What is the distance between point X and point Y. Given that the difference between the speed of motorboat A in still water, motorboat A still water की speed and the speed of motorboat B in still water is 15 kilometer per hour. उसने क्या बोला है? B का स्टिल वाटर का स्पीड मतलब x और A का स्टिल वाटर का स्पीड मतलब 2x। इन दोनों का डिफरेंस कितना है? 15, मतलब x की वैल्यू कितनी है? 15। अगर x की वैल्यू 15 है तो 2x की वैल्यू कितनी हो जाएगी? 30। U हमारे पास निकल के आ गया, समझ में आ गई? देखो वो एक दूसरे को मिलते हैं, क्या कर रहे हैं? क्रिस क्रॉस कर रहे हैं। क्या कर रहे हैं? क्रिस क्रॉस कर रहे हैं। और जब भी क्रिस क्रॉस करते हैं हमारी रिलेटिव स्पीड क्या होती है? हमारी रिलेटिव स्पीड क्या होती है? दोनों ही स्पीड्स का एडिशन। हमारी रिलेटिव स्पीड मैंने आपको लास्ट सेशन में बताया था क्या होती है, दोनों की स्पीड्स का एडिशन, मतलब ए की स्पीड प्लस बी की स्पीड, राइट।
तो ए की अगर मुझे क्या निकालनी है, स्पीड निकालनी है, v तो कांस्टेंट ही रहेगा, स्ट्रीम की स्पीड चेंज नहीं होगी, तो ए की स्पीड हो जाएगी 30 प्लस v और v की स्पीड हो जाए और b की स्पीड हो जाएगी 15 माइनस, सॉरी 30 माइनस v होगी ना, इसकी 15 प्लस v, ये ए की स्पीड है, ये बी की स्पीड है। रिलेटिव स्पीड इज दिस, दोनों का एडिशन, रिलेटिव स्पीड क्या आ जाएगी, दोनों मिल रहे हैं ना, दोनों की स्पीड का addition 30 minus v plus 15 plus v, v से v cancel, relative speed is 45 kilometre per hour. Time distance and speed के कॉन्सेप्ट में आपने किया था। टाइम हमें दिया है कितना, 15 घंटे, मीटिंग टाइम दिया है, तो टाइम एलिमेंट है, टाइम किसके बराबर होता है, डिस्टेंस अपॉन स्पीड, किसके बराबर होता है, डिस्टेंस अपॉन स्पीड। डिस्टेंस नहीं है, स्पीड हमारे पास है, कितनी है, 45, तो d equals to 45 into 15, इसको मैं बोल सकती हूँ 45 इंटू 10 प्लस 5, तो 450 प्लस 45 इंटू 4 कितना होता है, 180, 180 प्लस 45 कितना होता है, 225, दैट मीन 675 किलोमीटर्स क्या है इन दोनों के बीच का डिस्टेंस है। इस कॉन्सेप्ट के अंदर आपका बोट एंड स्ट्रीम का भी कॉन्सेप्ट लगा है और टाइम डिस्टेंस एंड स्पीड का भी कॉन्सेप्ट लगा है, जिसमें मैंने आपको बताया था ट्रेन एक दूसरे को मिलती हैं। लास्ट सेशन नहीं अटेंड किया तो लास्ट सेशन आप अटेंड कर लेना। So this was your last question. I hope आपको सारे क्वेश्चंस अच्छे से समझ में आ गए होंगे एंड अब आप सारे क्वेश्चंस अपने आराम से कर लोगे फ्रॉम द प्रैक्टिस पीडीएफ। यहाँ पे मैं आपको पीडीएफ के बारे में बता देती हूँ। This is the banking PDF course जिसमें हम लोग डेली का आपको टारगेट देते हैं सारे के सारे सेक्शंस का कि आपको आज के दिन में कौन कौन से टॉपिक्स करने हैं, और ये टारगेट में प्री और मेंस दोनों इंक्लूडेड है। मतलब 2 महीने के अंदर आपकी प्रॉपर बेसिक टू एडवांस तैयारी इस पीडीएफ कोर्स से डेफिनेटली हो जाएगी। क्लासेस तो आप मेरी देख ही रहे हो या किसी और की भी देख रहे हो तो भी प्रैक्टिस आप यहाँ से कर सकते हो। टोटल 9000 प्लस क्वेश्चंस रहते हैं जिसमें Prelims और Mains दोनों इंक्लूडेड रहेंगे, इंग्लिश और हिंदी के। तो अब हिंदी वाले बच्चों को कंटेंट की बिल्कुल दिक्कत नहीं आएगी और सारे टॉपिक्स हैं, चारों के चारों सेक्शंस हैं। एनुअल पैकेज अगर आपके पास है तो 450 का पड़ेगा और एनुअल पैकेज अगर आपके पास नहीं है तो ये पीडीएफ कोर्स आपको 500 का पड़ेगा। एनुअल पैकेज हमारा 500 रुपीज का है जिसकी 1 ईयर की वैलिडिटी है और यहाँ पे आपको सारे के सारे मॉक टेस्ट, चाहे फुल लेंथ है, ऑल इन वन है, मिनी मॉक्स है, सेक्शनल मॉक टेस्ट है, जनरल अवेयरनेस के मॉक टेस्ट हैं, हम लोग स्पीड बूस्टर मॉक टेस्ट भी लॉन्च करते रहते हैं, हम लोग क्रिएटिव आइडियाज आपके लिए लाते रहते हैं ताकि आपकी स्पीड और एक्यूरेसी जो है डेफिनेटली इंप्रूव हो जाए इस पीरियड ऑफ टाइम के अंदर। Prelims और Mains दोनों रहेगा। वेबसाइट मतलब लैपटॉप पे भी दे सकते हो और मोबाइल पे भी इस चीज को एक्सेस आप कर सकते हो। इंग्लिश और हिंदी दोनों में ही रहने वाला है। All in one mock test series हमारा पीडीएफ कोर्स के साथ चल रहा है, मतलब इन 60 दिन में आपको 15 मॉक टेस्ट करने हैं।
सारे के सारी ऑर्गेनाइजेशन के पीओ और क्लर्क दोनों के Prelims प्लस Mains दोनों के एग्जामिनेशन हमने यहाँ पे इंक्लूड किए हैं। अगर आपके पास मॉक टेस्ट ऑलरेडी है पैकेज तो this will be free for you, और अगर आपके पास पैकेज नहीं है तो ये आपको अलग से लेना पड़ेगा। टेक्निकल कोई क्वेरी है वेबसाइट एप्लीकेशन से रिलेटेड या PDF Course से रिलेटेड तो आप यहाँ पे मेल करोगे। कुछ अदर क्वेरीज हैं, डाउट ना हो, टेक्निकल ना हो तो आप मुझे यहाँ पे डीएम कर सकते हैं। ये हमारे अदर प्लेटफॉर्म्स है, चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लेना। टेलीग्राम चैनल पे भी हम आपको काफ़ी सारी अपडेट्स देते रहते हैं तो इसको भी ज्वाइन कर लेना। और वेबसाइट पे काफ़ी सारा फ्री कंटेंट अवेलेबल है जिसके अंदर आपके पास आर सीज, डी आईज और पजल एंड सिटिंग अरेंजमेंट बहुत अच्छे से मिलेगा। डेली की current affairs Hindi plus English में भी इंक्लूड रहती है। और ये जो तीनों है ना, ये टॉप नॉच क्वालिटी के हैं, टॉप लेवल के हैं, तो इसको आप आराम से करोगे, डेली बेसिस पे करोगे और आपको Pre plus Mains दोनों का मिल जाएगा। ठीक है, तो वेबसाइट भी विजिट कर लेना। This was all for today. I hope you enjoyed the session and I hope you will meet me all in the next session. Till then stay tuned, good luck and stay happy.